मैं इसी बात को समझने के लिए सीधे डॉक्टर राकेश सिंह के पास चलता हूं। डॉक्टर राकेश सिंह जी, क्या वाकई ये काले कानून है जैसा देश के अंदर पिक्चराइज किया जा रहा है? और क्या वाकई इन कानूनों के वापस लेने के सिवा अगर इनको वापस नहीं लिया जाएगा तो किसान खत्म हो जाएगा? क्या आप इस परसेप्शन को मानते हैं जो फैलाया जा रहा है?
जी नहीं, मैं इससे बिल्कुल सहमत नहीं हूँ। इसलिए कि जब देश की विकास दर आठ परसेंट सात परसेंट रहती है, तब भी कृषि की विकास दर दो परसेंट तीन परसेंट होती है। प्रतिवर्ष पाँच हज़ार छः सौ से ज़्यादा किसान सुसाइड करता है, आत्महत्या करता है। तो क्या ऐसी स्थिति में हम ये चाहते हैं कि हमारे किसान सुसाइड करते रहें, कृषि में जो ग्रोथ रेट है वो कम रहे? तो इसका विकल्प क्या है? यदि सरकार ने इस तरह का कानून लाया तो उस पर विचार करना चाहिए, उस पर अमल करना चाहिए, उसको क्रियान्वित करना चाहिए। अन्यथा आपको एक वैकल्पिक व्यवस्था ले आनी चाहिए कि हाँ, हम ये प्रस्ताव चाहते हैं। उस प्रस्ताव पर भी सरकार और जो भी नीतिगत निर्णय लेते हैं वो लोग विचार करेंगे। तो मैं भी यही कहूँगा कि ये लग रहा है कि हठधर्मता है, बिना किसी वैकल्पिक प्रस्ताव को लाए ही इसको रद्द करना ये कहीं से उचित नहीं है।